नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने KISAN AGRO INDUSTRY YouTube channel पे। मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि आपको बकरी गाभिन नहीं हो रही है, हिट पे नहीं आ रही है, तो क्या करना पड़ेगा उसको हिट पे लाने के लिए और गाभिन रहने के लिए। तो मैं आपको आज बताता हूँ कि बकरी हिट पे क्यों नहीं आती। बकरी हिट पे नहीं आने के बहुत सारे वजह है। एक तो फर्स्ट टाइम हिट पे आ रही है तो उसको बढ़ने दो, क्या करने दो, उसको बॉडी की हेल्थ अच्छी रखो। हेल्थ मतलब बॉडी का वेट और सब चीज़ें उसके अच्छे से ख्याल रखो। और दूसरी बात ये है कि उसको ग्रोथ होने दो, उसको एट आठ से बारह महीने की बड़ी जब मतलब फर्स्ट टाइम प्रेग्नेंट हो रही है ऐसी बच्ची होने दो और तभी उसको मेटिंग करो। और बच्ची बकरी हर इक्कीस दिन में हिट पे आनी चाहिए। नहीं, बकरी हर इक्कीस दिन में हिट पे नहीं आ रही है, मतलब मेटिंग न करने के बाद हर इक्कीस दिन में हिट पे आनी चाहिए। हर इक्कीस दिन में हिट पे नहीं आ रही है तो समझो कि आपके अपने बकरी के अंदर मिनरल्स की कमतरता है। मतलब बहुत सारे मिनरल्स उसके बॉडी के अंदर रहते हैं, मिनरल्स रहते हैं, विटामिन्स रहते हैं, उनकी कमतरता होने की वजह से बकरी हिट पे नहीं आती। तो आपको मैंने मैं और एक मेरा वीडियो डाला है मतलब मिनरल्स के रिगार्डिंग, वो आप देख सकते हैं। मिनरल्स टॉप अप करने के लिए, मिनरल्स बकरी को कैसे देने का है उस चीज़ के लिए मतलब मैंने वीडियो डाला है। उसके अंदर कैल्शियम की मिनरल्स की जब कमियां रहेगी तब बकरी मतलब जल्दी और राइट टाइमिंग पे ही बकरी के अंदर जब मिनरल्स की कमियां रहेगी तब बकरी राइट टाइमिंग पे हिट पे नहीं आएगी। तो उसको क्या करने का, मिनरल्स की ईंटें वगैरह चाटने के लिए देने का। उसके रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो डाला है, उसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे, देने वाला हूँ, वो भी आप देख सकते हो। और मिनरल जब टॉप अप हो जाएंगे उसके बॉडी के अंदर मिनरल्स कैल्शियम वगैरह, तो वो जल्दी से जल्दी हिट पे आएंगी। और क्या होता है कभी-कभी मतलब दूसरे तीसरे मतलब ब्याने के बाद, पहली डिलीवरी हो जाने के बाद अगली बार बकरी जल्दी हिट पे नहीं आती, या हिट पे आने के बाद भी उसको मीटिंग करने के बाद भी वो गाभिन नहीं रहती। उसके, उसके भी बहुत सारे कारण हो सकते हैं। मतलब क्या होता है, जब पहली बार बकरी की डिलीवरी होती है या दूसरी बार डिलीवरी होती है, डिलीवरी के का टाइम पे क्या होता है, बकरी की शारीरिक कंडीशन अच्छी न होने से उसको डिलीवरी के टाइम पे तकलीफ हो सकती है, या बच्चा आड़ा वगैरह आ गया तो भी उसको तकलीफ हो, होती है। और मतलब डिलीवरी के टाइम पे उसको तकलीफ हो जाने के बाद उसके बच्चेदानी में कोई ईजा हो जाती है, तो क्या होता है उसको एक तो डिलीवरी करने मतलब बकरी तीन महीने की प्रेग्नेंट हो जाएगी तभी से उसको थोड़ा बहुत खुराक देना चालू करो, उसको कैल्शियम की ईंटें दो चाटने के लिए, मिनरल की ईंटें दो चाटने के लिए, क्योंकि उसकी वजह से क्या होगा, बकरी तंदुरुस्त रहेगी, उसकी बॉडी के अंदर मिनरल्स अच्छे रहेंगे तो दूध के लिए भी बढ़ेंगी और उसको होने वाला बच्चा उसकी भी अच्छे से ग्रोथ हो पाएगी। इसलिए एक बात कभी भी हंड्रेड परसेंट ध्यान में रखो, कि बकरी प्रेग्नेंट तीन महीने के हो जाने के बाद, एक तो पूरा फाइव के फाइव महीने मतलब पाँच के पाँच महीने भी आपने खुराक दिया तो अच्छी बात है, जो नहीं भी दे सकते तो लास्ट के दो महीने में और बकरी डिलीवरी हो जाने के बाद दो महीने मतलब ऐसे चार महीने बकरी को खुराक दे दो। क्योंकि क्या होता है, पहले जब खुराक दिया तो बकरी की सेहत अच्छी रहेगी, उसकी डिलीवरी अच्छे से हो जाएगी। और नहीं भी हुई, आपने डॉक्टर को बो, बोल के मतलब कोई प्रॉब्लम आया तो उसकी डिलीवरी किया, उसको तकलीफ़ हो गई डिलीवरी के टाइमिंग में, तब भी, भी बकरी मतलब वही जल्दी कभी कभी तकलीफ़ होने की वजह से उसके बच्चेदानी में के अंदर प्रॉब्लम आ गया तो बकरी जल्दी हिट में नहीं आती। और हिट में आ भी गई तो क्या होता है, वो मतलब गाभिन नहीं रहती। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सपोज समझो आपको बकरी को मतलब डिलीवरी के टाइम में तकलीफ हो गई तो क्या करने का, उसी टाइम उसको डॉक्टर से इंजेक्शन देने का, तो मतलब मतलब गाभिन रहने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं आता। वो डॉक्टर को बताने का इसको तकलीफ हो गई थी, वो इंजेक्शन दे देंगे। नहीं तो उसको बच्चेदानी ठीक रहने के लिए या बच्चेदानी को साफ करने के लिए भी अपने को टैबलेट मिलती है। वो टैबलेट मतलब हर एक बच्ची मतलब डिलीवरी हो जाने के बाद हर एक बच्चे को वो टैबलेट खिलाओ, वो मार्केट में टैबलेट मिल जाती है। मैंने उस टैबलेट का नाम और डिस्क्रिप और नाम भी डिस्क्रिप्शन में दिया है, वो भी आप देख सकते हैं। वो आपको नज़दीक के मेडिकल स्टोर में वो टैबलेट्स मिल जाएगी। नहीं तो लिक्विड मिलता है सिरप के टाइप, वो सिरप भी आप पाँच दस एम एल पंद्रह एम एल पिलाएंगे ना बकरी को मतलब डिलीवरी के बाद, तभी वो ठीक हो जाएगी, मतलब उसकी बच्चेदानी ठीक हो जाएगी और अगले टाइम प्रेग्नेंट रहने के लिए कोई भी अपने को दिक्कत नहीं आएगी। क्योंकि बक, बकरी सही टाइमिंग पे प्रेग्नेंट नहीं होगी तो क्या होगा कि अपने को उसको फीडिंग तो देना पड़ता है, अपना फीडिंग कॉस्ट इंक्रीज हो जाता है और अपना प्रोडक्शन जो रहता है वो घट जाता है, यानी कि अपना प्रॉफिट भी घट जाता है फीडिंग इंक्रीज हो जाने के बाद। मतलब उसको खुराक तो खिलाना पड़ता है, उसको चारा तो देना पड़ता है, तो अपना मतलब खर्चा तो वैसे के वैसे रहता है और वो प्रेग्नेंट गाभिन न रहने के कारण अपना प्रॉफिट घट जाता है। इसलिए बकरी टाइमिंग पे टाइमिंग ही गाभिन रहना चाहिए, क्योंकि डिलीवरी होने के बाद मतलब अभी उसने बच्चा दे दिया, उसकी डिलीवरी हो गई तो एक महीने में ही बकरी फिर से हिट में आनी चाहिए। और आपको आपकी मतलब आपकी कंडीशन, आप किस कंडीशन पे बिजनेस कर रहे हैं उसके ऊपर पहले महीने भी पहले महीने में ही कोई आदमी उसकी मीटिंग करता है और कोई लोग एक में एक पहली बार हिट पे आने के बाद छोड़ देते हैं, अगले हिट पे उसको मीटिंग करते हैं, क्योंकि वो जल्दी पहले हिट पे उसको मीटिंग किया तो दूध मतलब जो उसका बच्चा छोटा रहता है, एक महीने का रहता है, तो दूध का परसेंट कम कम कर देती है, मतलब कम कम हो जाता है उसका दूध, तो बच्चे का ग्रोथ अच्छे से नहीं हो पाती। इसलिए कई लोग क्या करते हैं, दूसरे महीने में उसको मीटिंग करते हैं। आपकी बकरी का अच्छा दूध रहेगा तो आप पहले महीने में भी मीटिंग कर सकते हैं। मेरे पास कई कई बकरियां क्या होता है।
मतलब बड़ी बकरी में वैसा प्रॉब्लम आता है, यानी कि बिटल में, सिरोही में, सोजत में, वो क्या होता है, बकरी मतलब डिलीवरी करने के बाद जल्दी हिट पे नहीं आती, हिट पे भी आती है तो मीटिंग करने के बाद रहती नहीं, या मतलब उसका दोनों डिलीवरी के बीच का अंतर या डिलीवरी और मीटिंग के बीच का अंतर बहुत ज़्यादा रहता है, तो उसके टाइम उसकी वजह से क्या होता है, हमारा प्रॉफिट घट जाता है। इसलिए ऐसी बकरियां पालो जो जल्दी हिट पे आती है और हिट पे आने के बाद वो मतलब प्रेग्नेंट रहती है। अभी समझो आपकी बकरी हिट पे नहीं आ रही है, मतलब वो क्या होता है, कभी-कभी इंग्रेडिएंट्स उसके बॉडी के अंदर कम होते हैं, तो आप minaral मिक्सचर देके तो इंग्रेडिएंट्स उसके मिनरल तो टॉप अप कर सकते हैं, लेकिन आपका कोई देश अपना देसी भी फार्मूला है, बहुत साल से पुराने ज़माने से वो उसको यूज़ करते आ रहे हैं। अपनी जो मार्केट में जो matki मिलती है उसको मड भी बोलते हैं और, और भी कोई नाम हो गए, ये आप फोटो भी देख सकते हैं, इस टाइप वो दिखता है। उसको, उसको पानी में भिगो के रखने का एक दिन और एक रात, एक, एक दिन और एक रात, और अगले दिन उसको पानी से निकाल के कॉटन के कपड़े में बांध के रखने का, तो उसको अंकुर आ जाएंगे। ऐसे अंकुर आने वाली जो matki रहती है वो क्या करने का, 200 ग्राम सुबह और 200 ग्राम शाम को, इसे आठ दस, आठ चार दिन आपने खिलाया अपनी बकरी को, तो तभी उसके बॉडी के अंदर के minaral लेवल टॉप अप हो जाएगी और वो हिट पे आएगी। ऐसा है। और हिट के आने के हिट कभी कभी क्या होता है, छोटी आ, मतलब बच्चियाँ रहती है ना, उसको आ, मतलब पहली बार जो हिट पे आती है, मतलब हिट पे नहीं आ रही, सपोज आपके पास एक बच्ची है, आपने उसको अच्छा ख्याल रखा तभी भी वो हिट पे नहीं आ रही, तो क्या होता है उसके बच्चेदानी का जो ग्रोथ होनी चाहिए वो ग्रोथ होती नहीं है। तो आप उसके लिए भी आपको टैबलेट्स मिल जाएगी, नहीं तो अपनी जो ये इससे matki मिलती है, मतलब जो मैं अभी दिखा रहा हूँ उसको कैसे बनाने का वो भी मैंने अभी बताया, ये भी खिलाएंगे तो भी उसके बच्चेदानी का मतलब ग्रोथ हो जाएगी। बच्चेदानी की जैसी ग्रोथ होती है वैसे उसको मतलब पहली हिट पे छोड़ दिया तो भी चलेगा, मतलब पहली हिट पे मीटिंग नहीं किया तो भी चलेगा, लेकिन दूसरी बार जब हिट पे आएगी तब आप मतलब वो बकरी एक मिनिमम आठ महीने के ऊपर हो, होनी चाहिए, ज़्यादा तो ज़्यादा एक साल की होगी तो अच्छी बात है। उसको मेटिंग करो, मेटिंग करने के बाद वो प्रेग्नेंट रहेंगी। और बड़ी मतलब बड़ी हो जाने के बाद मेटिंग करने से क्या होता है, उसकी बॉडी की ग्रोथ भी अच्छी रहती है और अच्छी ग्रोथ होने के कारण उसको बच्चे भी अच्छे रहते हैं। एक काम कभी भी एक बात ध्यान में रखने का, मिनरल के और कैल्शियम की ईंटें आपके फार्म में या आपकी बकरियां जिधर आप आ, मतलब उसको रखते हैं उसके अंदर लटका के रखने का, क्योंकि क्या होता है मिनरल की वजह से वो जिस जिनके बॉडी के अंदर मिनरल की कमतरता रहेगी वो बकरी खुद जाके वो मिनरल की ईंटें चाटेंगी। तो अपन पाउडर फॉर्मेट में जब minaral मिक्सचर लाएंगे और उसको खुराक के अंदर खिलाएंगे तो क्या होता है, कभी किसी बकरी को कोई मिनरल की या मिनरल किसी बकरी के अंदर वो मतलब क्या हरे चारे से वगैरह से जो मिनरल मिलता है उससे ही उसकी बॉडी की लेवल मतलब टॉप अप हो गई, और तो भी आपने उसको minaral दे दिया, मतलब पाउडर फॉर्मेट में ला के खुराक में डाल के, तो क्या होगा, वो minaral एक्सेस हो जाएगा या उसको बॉडी के लिए उसके कोई यूज़ नहीं हो जाएगा या उसका कोई साइड साइड इफेक्ट हो जाएगा। इसलिए क्या करने का, वो minaral के जो ईंटें मिलते हैं वो ईंटें लगा देने का। वो ईंटें की वजह से क्या होता है, जिसको उसकी ज़रूरत रहेगी वो बकरी जाके उस ईंट को चाटेंगी और ईंट के चाटने की वजह से उसके अंदर के बॉडी के मिनरल्स मतलब टॉप ऑफ हो जाएंगे और मिनरल्स टॉप ऑफ हो जाने के बाद वो बकरी मतलब टाइमिंग के टाइमिंग पे हिट पे आएगी, उसका दूध अच्छे मतलब अच्छा दूध देगी। अच्छा दूध देगी तो उसके बच्चों की ग्रोथ अच्छे से होगी और बच्चों से बच्चों की ग्रोथ अच्छे से हो गई, वो टाइमिंग के टाइमिंग पे हिट पे आ गई और मेटिंग हो गई, तो क्या होगा, ये सब चीज़ों की वजह से आपके फार्म में जो एक्सेस खर्चा आता है, मतलब ज़्यादा खुराक का, ज़्यादा खा मतलब हरे चारे का, सूखे चारे का, वो जो आपका खर्चा है वो बच जाएगा, आपकी प्रोडक्शन कॉस्ट घट जाएगी और आपका प्रोडक्शन इंक्रीज़ हो जाएगा। और प्रोडक्शन इंक्रीज़ हो जाने के बाद आपका प्रॉफिट भी बढ़ जाएगा और आपका प्रॉफिट बढ़ने की वजह से आपका बिजनेस अच्छे से प्रॉफिट में आएगा और आपको अच्छा मुनाफा मिलेगा। और भी आपको मतलब बकरी गाभिन होने के कारण और आपकी कोई बकरी गाभिन नहीं हो रही है तो मेरा नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप उसके ऊपर आपकी बकरी के फ़ोटो डाल सकते हैं। और आपको और भी कोई आपके मन में डाउट हो गए तो आप उसके डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। और अपना ये चैनल सब्सक्राइब करो। और और भी मैंने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन बकरी पालन के बारे में इसके ऊपर डाली है, वो भी एक बार देख लो। और भी कोई प्रॉब्लम होगा तो मेरा मुझे कॉल करो। ये वीडियोस आपको दोस्तों को शेयर करो, इसको लाइक करो। अभी मैं इधर ही रुकता हूँ। और भी आपको कोई प्रॉब्लम रहेगा और भी किसी चीज़ के ऊपर कोई जानकारी चा, चाहिए होगी तो आप उसके मेरे वीडियो के नीचे कमेंट करके आप मुझे बता सकते हो कि आपको किस चीज़ के बारे में जानकारी चाहिए और मैं उसी के ऊपर वीडियो बनाऊंगा। और भी मैंने अपना goat डंग आप कैसे बेच सकते हैं, उससे अच्छे से अच्छा पैसा कैसे कमा सकते हैं, सौ रुपये के जी से बकरी की लेंडी कैसी बेचनी चाहिए और कैसी बेची जा सकती है, वो भी मैंने मेरा मतलब मैंने वीडियो डाला है, वो भी आप देख लो। Thank you everybody, keep watching.